सर्दियों का मौसम सुरू होते ही मुमफली खाने का मन करता है लेकिन साथ साथ बहुत सारे कुशिंस भी अराइज होते हैं कि क्या रोज मुमफली खाई जा सकती है या हमारे हैल्थ के लिए कितनी बैनिफिशल है कहीं heart related जो problems हैं वो देखने को तो नहीं मिलेंगी cholesterol बढ़ेगा की नहीं बढ़ेगा sugar patients इसको ले सकते हैं या उनका sugar level बढ़ जाएगा इसको खाने से कहीं weight तो नहीं बढ़ेगा तो ये सारे questions जो हमारे दिमाग में आते हैं तो आज उनका solution इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा जो scientifically based होगा तो इस वीडियो को पूरा अंतक देखिए मेरे साथ बने रहे हैं और अगर अभी तग आपने इस चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe भी जरूर करिए जिससे कि आपको health related updates मिलते रहें नमिश्कार मैं डॉक्टर हिमानी पांडे अरवेदिक कंसल्टेंट स्वागाइद करती हूँ आपके अपने YouTube चैनल हिमान अरवेदा में मूम फली जिसको हम peanut या फिक ground nut भी कहते हैं ये nut की category में नहीं आता है कई लोग सोचते हैं कि ये nut है लेकिन ये nut की category में नहीं आता है ये legume है ये एक edible seed of legume माना गया है इसकी nutritional value अगर हम देखें तो 100 gram का अगर आप मूम फली लेते हैं तो उसमें energy level आपको बहुत अच्छे amount में मिलेगी इसका जो energy level है वो 567 kilo calorie देखा गया है protein value भी इसमें बहुत अच्छे amount में होती है 25 gram है carbohydrate 16 gram है जो इसमें fiber है वो 8 gram है इसमें heart healthy fat पाया जाता है जो heart के लिए अच्छा होता है जैसे कि mono unsaturated fatty acid, poly unsaturated fatty acid इसमें vitamins और minerals भी बहुत अच्छे amount में पाया जाते हैं जैसे कि vitamin B3 जिसको हम niacin कहते हैं biotin, selenium, zinc, magnesium, magnesium, phosphorus, vitamin E जैसे इसमें vitamins और minerals पाया जाते हैं इसमें साथ-साथ bio active compound भी बहुत अच्छे amount में पाया जाते हैं जैसे कि resveratrol हो गया या फिर आपके isoflevans होगे, phytosterols होगे जो antioxidants का भी बहुत अच्छा source है तो ये एक full package है vitamins, minerals और बहुत अच्छे compounds का सबसे पहला है कि heart friendly है इसको heart friendly माना जाता है तो जिनको heart related issue है तो हो इसको moderate amount में without any hesitation यूज़ कर सकते हैं और जो normal person है उनके heart कुते strong बनाता ही है research ही बताते हैं कि इसमें कुछ ऐसे compounds पाये जाते हैं जैसे कि resveratrol जो हमारे heart को healthy बनाने में बहुत important role play करता है साथ-साथ इसमें vitamins और minerals का भी full package है जो हमारे heart के लिए बहुत healthy होता है हमारे heart की functioning के लिए बहुत important है कुछ studies में ये भी देखा गया है कि जो bad cholesterol है वो 11% कम हुआ है इसके regular use से और जो good cholesterol है वो तो maintain रहा ही है triglyceride भी नहीं बढ़ा है तो जो heart related जो patients होते हैं वो इसका moderate amount में use कर सकते हैं ये heart diseases के risk को कम करता है दूसरा question ये arise होता है कि जो diabetic patient होते हैं उनकी लिए monthly खाना कितना फायदे मांद है research ही बताते हैं कि जैसे कि इसमें carbohydrate 16 gram कप आजाता है कि अगर हम 100 gram अगर monthly लेते हैं तो इसमें 16 gram आपको carbohydrate मिलता है तो हमें ये भी पता है कि जहां carbohydrate होता है वो sugar level को बढ़ाता है carbohydrate rich diet हम लेते हैं sugar level बढ़ता है लेकिन इसका जो glycemic index है वो 14 है और जो glycemic load है वो 1 है तो ये sugar को नहीं बढ़ाएगा तो जो sugar patients हैं वो ले सकते हैं क्योंकि इसमें carbohydrate अगर 16 gram है तो उसके साथ साथ protein का भी बहुत अच्छा source है इसमें good fat भी पाया जाता है और fiber भी अच्छे amount में पाया जाता है तो जो इसका glycemic index है और जो glycemic load है वो भी कम है तो ये जो sugar patients है उनकी लिए super food है तो जो American Diabetes Association है उसने इसको diabetic super food माना है इसलिए जो diabetic patient है वो इसका moderate amount में use कर सकते हैं उससे उनका sugar level नहीं बढ़ेगा फिर एक question ये भी arise होता है कि मूमफली खाने से रोज कहीं मोटापा तो नहीं बढ़ेगा क्योंकि इसमें calories बहुत ज़्यादा होती है तो इसलिए इसको moderate amount में ही use करें आप इसको रोजाना 100 gram की मातरा में use करें उससे ज़्यादा मत करें क्योंकि इसमें calories बहुत अच्छी amount में पाए जाती है तो इससे आपका मोटापा बढ़ सकता है आप जानते हैं कि सर्दियों में मूमफली खाना हमारे लिए बेहत जरूरी क्यों हो जाता है देखे सर्दियों में सबसे पहला ये है कि हमारी skin dry हो जाती है दूसरा है कि सर्दियों में हमें cold या फिर allergy की दिक्कत जादा होती है और उन लोगों को जादा होती है कि जिनकी immunity कम होती है इसमें vitamins, minerals और antioxidants का बहुत अच्छा source है जो हमारी immunity को बढ़ाता है कि जिससे कि जो सर्दियों में होने वाली जो cold और allergy है उतसे हम बढ़ सकते है तीसरा है कि सर्दियों में obviously ठंडा तो बहुत लगता ही है तो मुमफली खाने से हमारी body warmth रहती है क्योंकि इसमें niacin पाया जाता है जो हमारी body को energy provide करता है साथ-साथ इसमें good fat भी पाया जाता है जैसे कि mono unsaturated and poly unsaturated fatty acid जो हमारी body को warm provide करता है साथ-साथ winter में ये भी देखा जाता है सर्दियों में कि हमारा जो mood है वो थोड़ा सा depressed रहता है क्योंकि हम indoor ज़्यादा रहते हैं, inactive रहते हैं उसकी वज़े से हमें अफसाथ की situation ज़्यादा देखने को मिलती है तो peanut में tryptophan amino acid अच्छी quantity में पाया जाता है तो अगर हम peanut का सेवन करेंगे, moonfly का सेवन करेंगे तो हमारी body इस tryptophan amino acid को serotonin में complete करेगा जो एक feel good hormone कहा जाता है कि जिससे कि हमें अच्छी जो feeling है वो आती रहेगी सर्दियों में अक्सर हड्डियों में, जोडों में दर्द की situation देखी जाती है complain आती है कि हड्डियों में दर्द हो रहा है और जोडों में दर्द हो रहा है तो इसको bone friendly कहा गया है क्योंकि इसमें vitamins और minerals बहुत अच्छी amount में पाय जाते हैं लेकिन जो peanut है उसमें कुछ ऐसे components पाय जाते हैं जो highly digestible होते हैं easily digest हो जाते हैं इसमें monounsaturated fat पाय जाता है जो single unsaturated hydrogen bond है जो easily breakdown हो जाता है उसको digestion के लिए ज़्यादा मेहनत करने की जुरुत नहीं होती है तो ये digestive issues में भी जिनको digestive problems है उनके लिए भी friendly है वो भी इसका आराम से यूज़ कर सकते है तो मूमफली को लेकी बहुत सारे questions थी जो आज मैंने clear करने की कोशिश की है मूमफली हमारे लिए friendly है health के लिए बहुत अच्छा है आप इसको जरूर यूज़ करिए तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज लाइक, शियर, सब्सक्राइब जरूर करिए और अगर आप इस चैनल में नए है तो सब्सक्राइब भी जरूर करिए जिससे कि आपको health related updates मिलते रहें हमश्कार